नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मैं एक बार फिर से हार्दिक अभिनंदन करता हूं हमारे इस चैनल इलेक्ट्रॉनिक स्टडी में। आज अपने इस वीडियो में हम बात करेंगे बाल विकास और सीखने की प्रक्रिया BTC यानी कि DElEd और B.ED सब्जेक्ट के तहत। उसके तहत जो है जो टॉपिक है आज का, उस विषय के तहत वो टॉपिक है पियाजे का सिद्धांत, थ्योरी ऑफ पियाजे। और ये जो पियाजे का जो सिद्धांत है ये BTC DElEd एक जो है एकेडमिक एग्जाम्स के साथ में जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होते हैं, ठीक है, जैसे TET हुआ, CTET है और अदर स्टेट्स के जो TET एग्जाम्स हैं उनमें जीन पियाजे का जो सिद्धांत है, उनकी जो स्टेजेस हैं एक बालक के एक विकास के संबंध में, वो जो है उन सारे एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो ये प्रत्येक एग्जाम के लिए, एकेडमिक एग्जाम हो या कोई जो है कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो, दोनों के लिए जो है अति महत्वपूर्ण है। जीन पियाजे सिद्धांत पर जाने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि अगर अब तक आपने हमारे इस चैनल इलेक्ट्रॉनिक स्टडी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना भी ना भूलें। अगर आप बेल आइकन को अगर दबाते हैं तो हमारे इस चैनल पर अपलोड होने होने वाले जो प्रत्येक वीडियोस हैं उनकी नोटिफिकेशंस आपको मिल जाया करेंगी। आपसे फिर जो है भविष्य में कोई वीडियो जो है मिस नहीं होंगी। और पूरी, पूरा प्रयास किया जा रहा है इस वीडियो में जीन पियाजे के सिद्धांत, उनकी थ्योरी को बताने में। अगर कहीं भी कोई भूल या चूक होती है तो प्लीज आप उसे जो है नीचे कमेंट में, कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं उसके बारे में। तो आते हैं जो है जीन पियाजे, जो पियाजे का सिद्धांत है, थ्योरी ऑफ पियाजे, उसके बारे में देखते हैं। तो सबसे पहले हम परिचय देखते हैं जो डॉक्टर जीन पियाजे थे। अगर डॉक्टर जीन पियाजे की बात करें तो इनका जन्म जो है अगस्त अठारह सौ छियानबे में हुआ था स्विट्जरलैंड में, ठीक है। पूरा इनका नाम था जीन विलियम फ्रिट्ज पियाजे। जो इसकी स्पेलिंग है पियाजे की वो P I A G E T, Piaget या पियाजेट करके हम इसको बोल सकते हैं, ठीक है। अगला इसमें है कि इनकी जो शिक्षा थी, जो एजुकेशन था इनका, यूनिवर्सिटी ऑफ न्यूशाटेल, ये न्यूशाटेल स्विट्जरलैंड में ही पैदा हुए थे, ठीक है, और यूनिवर्सिटी ऑफ ज्यूरिख, इन दोनों जगहों से जो है उन्होंने अपनी शिक्षा प्राप्त की। फिर अगर मैं बात करूं जीन पियाजे के बारे में तो ये मनोवैज्ञानिक बनने से पहले एक प्राणी विज्ञानी थे, ठीक है, यानी कि प्राणी विज्ञान में इनकी जो है विशेष रुचि थी। तत्पश्चात जो है यह एक मनोवैज्ञानिक बने। जीन पियाजे ने काफी समय तक फ्रांस के Binet, B I N E T, Binet के साथ में मिलकर कई वर्षों तक जो है काम किया। तो इन्होंने, अगर मैं जीन पियाजे की बात करूं तो इनका नाम क्यों आया सबसे पहले, ठीक है, उसके बारे में हम देखेंगे। इसमें फिर हम देखेंगे कौन कौन से ऐसे पद हैं, कौन कौन से ऐसे स्टेजेस हैं जिन जिस पर इन्होंने बल दिया। उसके बाद हम इनके कॉग्निटिव अप्रोच को, यानी कि संज्ञानात्मक विकास, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है हर एक एग्जाम्स के लिए, उसके बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि खंडन करना, इन्होंने किस बात का खंडन किया जिसकी वजह से जो है ये लाइट में आए, प्रकाश में आए, और इन्होंने ये था, सारी जो थ्योरीज, इस थ्योरी को, उन थ्योरीज में जो स्टेजेस हैं उनको बताया। तो अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले क्या था, जीन पियाजे के आने से पहले, इनकी थ्योरी आने से पहले, पहले प्रचलित था कि जो बुद्धि है वो जन्मजात होती है, ठीक है, बाय बर्थ। अगर मैं बात करूं कोई किसी की मेंटल जो एबिलिटी है वो जो है जन्मजात होती है, बाय बर्थ होती है, ऐसा मानना था इसके पहले के जो मनोवैज्ञानिक थे, जो साइकोलॉजिस्ट थे। लेकिन जीन पियाजे के आने के बाद इन्होंने अपना तर्क दिया कि जो बुद्धि होती है वो जन्मजात नहीं होती है। कहने का मतलब है जो मेंटल लेवल है वो बाय बर्थ नहीं होता है, प्रयासरत मतलब एक होता है कि एक समयांतराल पर, एक समय की अवधि को लेकर के, मतलब अगर मैं एक स्टार्टिंग स्टेज से बात करूं बाय बर्थ, मतलब एक बच्चे के जन्म से लेकर के और उसकी मृत्यु तक में ये इस बुद्धि का विकास होता है। कहने का मतलब है वो जन्म से ही बुद्धिमान नहीं होता है, वो परिस्थितियों के अनुसार, समयानुसार, ठीक है, अपनी आयु के अनुसार बुद्धि का विकास उसमें होता है। तो आगे देखिए इसमें जो है कि आगे इन्होंने बताया कि जैसे जैसे बालक की आयु बढ़ती है वैसे वैसे उसका कार्य क्षेत्र भी बढ़ता जाता है, ठीक है, यानी कि उसके कार्य करने की क्षमता उस और जिस जिस क्षेत्र में वो कार्य कर रहा है वो कार्य क्षेत्र भी बढ़ता जाता है। अगला इसमें है कि कठिन से कठिन प्रत्ययों को ग्रहण करने लगता है। जो एक सरल चीजें होती हैं जो बाय बर्थ वाली है, जन्म हुआ और उसके बाद वो सरल चीजों को सीखता है, धीरे धीरे वो कठिन जो है चीजों की तरफ रुख करता है, ठीक है। उसके बाद इन्होंने बताया कि जो सीखना है कोई यांत्रिक क्रिया नहीं है बल्कि एक बौद्धिक प्रक्रिया है, ठीक है, एक बुद्धि, एक मेंटल, एक मानसिक प्रक्रिया है सीखने वाली बात। अगर वहीं मैं बात करूं कि जो समप्रत्यय होते हैं, समप्रत्ययों के निर्माण की प्रक्रिया है और यह समप्रत्यय या दृढ़ विश्वास जिसको बोलते हैं या स्वीकृति, याद रहे जो ये टर्म है समप्रत्यय मतलब होता है कॉन्सेप्ट को डेवलप करना। हम लोग जैसे बोलते हैं ना कि अभी इसका जो है कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है, तो वो समप्रत्यय निर्माण यानी कि कॉन्सेप्चुअल, कॉन्सेप्चुअल जो डेवलपमेंट होता है वो समप्रत्यय निर्माण है। इसी को हम स्वीकृति या कॉन्सेप्ट निर्माण जो है बोलते हैं। तो बालक में क्या होता है कि उसकी आयु के अनुसार जो है धीरे धीरे विकसित होती जाती है। बालक छोटा है, अगर वो एक साल, दो साल, तीन साल का है तो उस समय उसमें कॉन्सेप्चुअल डेवलपमेंट जो है का अभाव मिलेगा। धीरे धीरे जैसे जैसे वो जो है उसका, उसकी आयु बढ़ती जाती है, उसका, उसका बुद्धि विकास होता है, वैसे वैसे उसमें कॉन्सेप्चुअल जो डेवलपमेंट होते हैं वो बढ़ते जाते हैं। जैसा कि इसमें जो है मैंने बताया हुआ है, इस तरीके से आप इसको इजीली समझ सकते हैं कि जन्म हुआ बालक का, ठीक है, उसके बाद एक, दो, तीन, चार महीने, यानी कि ये जो समय लिखा है जन्म के उपरांत, कहने का मतलब है यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ बच्चा पैदा हुआ उसके बाद का समय, एक महीने, दो महीने, ठीक है, ये बारह साल तक की बात है। यहाँ पे हुआ क्या कि उस समय क्या है वो एक इजी कॉन्सेप्ट्स को जो है समझता है या संप्रत्यय, एक सरल अवधारणा को समझता है वो, ठीक है। होता क्या है, जैसे जैसे उसकी आयु बढ़ती जाती है समय के साथ में, कुछ वर्षों या समय अंतराल के पश्चात क्या होता है कि उसको जटिल अवधारणा यानी कि जो हार्ड या कॉन्क्रीट जो कॉन्सेप्ट्स होते हैं वो उसको आने लगते हैं। वो सीख जाता है कि किस तरीके से एक जटिल समस्या को हमको जो है सॉल्व करना है, हल करना है, ठीक है। यहाँ पर एक तरीके से और बताया गया है, इसको आप समझ सकते हैं। कहने का मतलब है यहाँ पर उसकी स्टार्टिंग स्टेज थी, जन्म हुआ बालक का, और यहाँ पे वो आ रहा है एक तरीके से वयस्क अवस्था में, बारह वर्ष की अवस्था में। तो उसमें क्या है, चिंतन करने की जो शक्ति है, चिंतन और मनन करने की शक्ति, चिंतन मतलब थिंकिंग पावर, ठीक है, करने की शक्ति, परिपक्वता उसमें जो है, उसमें ज्ञान का स्तर, उसमें नॉलेज का जो लेवल है, उसमें जो जो अनुभव स्तर है, ठीक है, और वस्तुओं और वातावरण से सामंजस्य स्थापित करना। कहने का मतलब है कि एक तरीके से सामंजस्य बनाना वातावरण के साथ में अंतःक्रिया करके, तो ये धीरे धीरे जो जन्म से लेकर के और वयस्क अवस्था तक आते आते जो है उसमें जो है बढ़ती जाती है। ये जितने भी गुण दिए हुए हैं ये मानसिक स्तर के हैं, और शारीरिक स्तर मतलब शारीरिक क्षमता भी जो है उसकी बढ़ती जाती है। कहीं ना कहीं से उसके फिजिकल जो फिजिकली जो है वो उसमें भी चेंजेस हमको देखने को मिलते हैं मेंटली, मेंटल जो है इंप्रूवमेंट के साथ साथ में। तो आगे अगर हम इसमें बात करें कि इसीलिए मनोवैज्ञानिकों ने इसे क्या बोला है कि अंतःक्रियावादी विचारधारा, ठीक है, कहने का मतलब है वातावरण के साथ में वो सामंजस्य स्थापित कर रहा है, ठीक है, मेलभाव वाली बात, और इसीलिए इसको बोलते हैं अंतःक्रियावादी, और साथ में कुछ ने इसको जो है समप्रत्यय निर्माण का सिद्धांत भी कहा है। कहने का मतलब है इजी कॉन्सेप्ट था, वहां से उसने सीखना शुरू किया और आके एक हार्ड या कॉन्क्रीट कॉन्सेप्ट में जो है वो समस्या का निदान करना सीख गया, वो समस्याओं को सॉल्व करना सीख गया, ठीक है। तो ये थी बात जो है जिसकी वजह से जो है जीन पियाजे का नाम जो है लाइट में आया और एक जो है मनोवैज्ञानिक के रूप में इन्होंने अपनी पहचान बनाई। आते हैं इनके सिद्धांत पर, जिनका एग्जैक्टली जो इन्होंने स्टेप्स दिए थे, क्या स्टेजेस थे सिद्धांत के, इस प्रिंसिपल के, उसके बारे में देखते हैं। तो इन्होंने आठ पदों में जो है अपने सिद्धांत को डिफाइन किया, ठीक है। तो इनके आठ पद को हम पहले देख लेते हैं कि कौन कौन से स्टेप्स थे जिसमें जो है इन्होंने अपने सिद्धांत को बताया है। तो पहला था इसमें अनुकूलन, जिसको हम एडॉप्टेशन बोलते हैं इंग्लिश में। अगला इसमें है साम्य धारणा यानी कि इक्विलिब्रेशन। नेक्स्ट है इसमें संरक्षण यानी कि कंजर्वेशन।
ठीक है, अगला अगर मैं बात करूं तो इसमें है संज्ञानात्मक संरचना। ठीक है, ये चौथा है संज्ञानात्मक संरचना यानी कि कॉग्निटिव स्ट्रक्चर, यही सबसे इंपॉर्टेंट इसमें है और जिस पर जो है पूरी थ्योरी बेस्ड है, संज्ञानात्मक संरचना पर ही। तो उसके बाद देखेंगे जो पांचवा है स्टेप वो है मानसिक क्रिया यानी कि मेंटल जो ऑपरेशन होता है। नेक्स्ट है इसमें स्कीम्स क्या होती हैं उसके बारे में। सेवेंथ में दिया हुआ स्कीमा क्या है। आठवें में है विकेंद्रीकरण जिसको बोलते हैं, ठीक है, डिसेंट्रलाइजेशन या डिसेंटरिंग यानी कि विकेंद्रण। तो इन आठ स्टेप्स में जो है इन्होंने अपने सिद्धांत को बताया। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं जो इनके स्टेप्स हैं और उसके बारे में फिर जो सबसे लास्ट में हम देखेंगे कि संज्ञानात्मक संरचना इसमें कौन कौन सी चीजें जो है इंक्लूड होती हैं जो कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। तो सबसे पहले हम देखते हैं इसमें अनुकूलन वाली बात यानी कि एडॉप्टेशन क्या है उसके बारे में। तो जीन पियाजे के अनुसार बच्चों में अपने वातावरण, अब वातावरण की अगर मैं बात कर रहा हूं तो उसमें समाज भी है, उसमें परिवार भी है, ठीक है, उसमें सारे के सारे लोग जो है उसमें शामिल होंगे। तो वातावरण के साथ में समायोजन की प्रवृत्ति जो है वो जन्मजात होती है, वो स्वतः ही समायोजित अपने आप को करता रहता है जन्म के बाद से। और बच्चे की इसी प्रवृत्ति को जो है हम अनुकूलन बोलते हैं, एडॉप्टेशन बोलते हैं। अपने आप को किसी के अनुरूप ढाल लेना ही क्या है, अनुकूलन है। ठीक है, जिस वातावरण में गया और उसी वातावरण में ढल गया वो, ठीक, तो ये होता है अनुकूलन। वहीं अगर बात करें कि यह क्रिया हमेशा मानसिक स्तर पर चलती रहती है, ठीक है, ये जो क्रिया है अनुकूलन वाली बात, ये कहीं ना कहीं से मेंटल लेवल पर ही डिफाइन होती है और ये ताउम्र जो है ये चलती रहती है। तो अगर मैं अनुकूलन की बात करूं तो इसकी दो मुख्य उपक्रियाएं हैं, इनमें क्या क्या चीजें होती है। एक होता है आत्मसातीकरण या आत्मसातकरण बोलते हैं इसको, एसाइमिलेशन करके है, और दूसरा जो है वो है समंजन यानी कि अकोमोडेशन। ठीक है, तो अब आत्मसातकरण का मतलब क्या है और समंजन का मतलब क्या है उसके बारे में हम देख लेते हैं। इसमें जो एसाइमिलेशन या एसिमिलेशन है उसमें क्या है कि आत्मसातकरण जो है एक जीव वैज्ञानिक प्रक्रिया है। ठीक है, कहने का मतलब है जीव वैज्ञानिक प्रक्रिया, अब इसका क्या मतलब हुआ एक तरीके से, अब ये देखते हैं यहाँ इस जो ये उदाहरण जो दिया हुआ है उससे हम समझते हैं कि इसका मतलब एग्जैक्टली है क्या। जैसे है क्या कि भोजन का शरीर में आत्मसातकरण और शरीर की संरचना में जो है परिवर्तन आना। ठीक है, अब इसको समझते हैं। हम लोग भोजन करते हैं, ठीक है, कहीं ना कहीं से भोजन का पचना जो है वो आत्मसातकरण को दिखाता है। और फिर हम भोजन किस लिए करते हैं, एक तरीके से जीवित रहने के लिए, और जितनी भी मांसपेशियां हैं या जो भी है एक वृद्धि और विकास के लिए, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए। तो जब मैं भोजन कर रहा हूं उसका पचना आत्मसातकरण हो गया और शरीर में जो है परिवर्तन यानी कि भौतिक संरचना में परिवर्तन आना क्या है, इसको बता रहा है आत्मसातकरण को पूरी तरीके से कि हमने भोजन ग्रहण किया, वो पचा, उसका आत्मसातकरण हुआ और शरीर की संरचना में जो है हमको परिवर्तन देखने को मिला। तो ये था आत्मसातकरण। वही अगर मैं समंजन की बात करूं यहां पर दिया है समंजन। समंजन में है कि बालक अपने वातावरण परिवेश के साथ में समायोजित होने के लिए आत्मसातकरण और समंजन का सहारा स्थिति अनुसार और आवश्यकता अनुसार करता है, ठीक है। कहने का मतलब है, एक तो बात होगी आत्मसातकरण वाली बात, जो कि क्या थी, एक भौतिक संरचना से संबंधित थी। कहने का मतलब है एक जीव वैज्ञानिक प्रक्रिया थी। तो वहीं अगर मैं बात करूं एक समंजन की, तो उसमें क्या है, एक वातावरण या जो परिवेश है आसपास का, जिसमें मैंने बोला कि इसमें परिवार, समाज, सारे के सारे लोग आएंगे, तो वहां पर जो है बालक का समायोजन किसके साथ में, वातावरण के साथ में, वो अंतःक्रियात्मक हो सकता है या किसी भी तरीके का, ठीक है। तो उसमें क्या है, आत्मसातकरण और समंजन दोनों ही जो है परिस्थिति के अनुसार कंडीशनल होते हैं ये, और नीड के अकॉर्डिंगली, ठीक है। यहां पर परिस्थिति के अनुसार और नीड के अकॉर्डिंगली जो है वो अपने आप को अपने आप को जो है वातावरण के साथ में या परिवेश के साथ में सामंजस्य जो है बना लेता है या स्थापित कर लेता है। तो ये हुई बात जो है आत्मसातकरण और सामंजस्य यानी कि समंजन प्रक्रिया की। वहीं जो इसमें दूसरा है, जो स्टेप्स था दूसरा, दूसरे में जो है तो इक्विलिब्रेशन वाला यानी कि साम्य धारणा क्या होती है, तो वही मैंने जो अभी ऊपर बताया कि साम्यावस्था मतलब इक्विलिब्रियम जिसको हम बोलते हैं, ठीक है। साम्यावस्था मतलब एक इक्वली दोनों को जो है बराबर रखना। यहाँ पर क्या है, जैसे ये एग्जांपल में ले सकते हैं कि आत्मसातकरण और समंजन का जो है सहारा परिस्थिति अनुसार और आवश्यकता अनुसार जो है हम लेते हैं। इन दोनों को कहीं ना कहीं से जो है हम यूज करते हैं, तो वहां पर क्या हो जाएगा, ये साम्य धारणा वाली बात आ जाएगी। वहीं अगर मैं संरक्षण की बात करूं तो जब मैं संज्ञानात्मक विकास की बात करूंगा तो वहां पर ये संरक्षण, ये कंजर्वेशन क्या होता है उसके बारे में हम देखेंगे। तो अभी तक जो मैंने देखा यहाँ पर स्टेजेस जो थे इनके स्टेप्स जो थे वो एक, दो और तीन, ठीक है। एक अनुकूलन हो गया इनमें, साम्य धारणा और संरक्षण, ये तीसरा था। वही जो चौथा है जिसको हम संज्ञानात्मक संरचना बोलते हैं, ठीक है। तो संज्ञानात्मक संरचना क्या है उसको जानने से पहले हमको जो है एक ये यानी जो पांचवा अवस्था है मानसिक क्रिया यानी कि मेंटल ऑपरेशन, उसके बाद है स्कीम्स क्या होते हैं और स्कीमा क्या है वो जानना जरूरी है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि जो मानसिक क्रिया है वो क्या होती है और उसके बाद स्कीम्स और स्कीमा के बारे में। तो अगर मैं मेंटल ऑपरेशन की बात करूं तो बालक द्वारा त्रुटि निदान या समस्या समाधान के लिए किया जाने वाला चिंतन, कहने का मतलब है एक ऐसी मेंटल एबिलिटी को बताता है जिसमें क्या है कि किसी समस्या के निपटान के लिए, उसके निपटारे के लिए, उसको उसके निदान के लिए, समस्या के समाधान के लिए जो चिंतन, जो थिंकिंग की जाती है वो कहीं ना कहीं से किससे रिलेटेड है, मेंटल ऑपरेशन से। वहीं अगर मैं स्कीम्स की बात करूं, स्कीम्स क्या होते हैं, तो मानसिक संक्रियाओं का अभिव्यक्त रूप। अब संक्रियाएं क्रियाएं क्या है, यही क्रियाएं जो मैंने बोला एक समस्या वाली बात, ठीक है। एक समस्या है, कोई व्यवहार है, कोई विचार है, कोई चिंतन है, ठीक है, कोई तर्क वाली बात है। तो जब मैं अलग अलग सबको लूंगा, एक स्कीम्स में रखूंगा, जैसे हम लोग स्कीम डिसाइड करते हैं एग्जाम्स की, वैसे ही है। तो मानसिक संक्रियाओं का को अभिव्यक्त करना, उनको प्रकट करना है, जितनी मानसिक क्रियाएं होती हैं उनको जो है प्रकट करना, वो किसमें आएगा, स्कीम्स में आएगा। वहीं अगर मैं बात करूं स्कीमा की, तो इसमें क्या होता है कि विशेष अवस्था में बालक के समस्त ज्ञान, विचार, जो उनके तर्क होते हैं, जो उनके व्यवहार है, उनकी समग्रता से, समग्रता मतलब एक साथ में लेकर के, ठीक है, संगठन जिसको बोलेंगे, समग्रता से एक सेट या समुच्चय तैयार करना क्या होता है, स्कीमा कहलाता है। यहां पर मैंने किसकी बात की, संक्रियाओं को अभिव्यक्त करना, वो अलग अलग हैं, यहां पर मैंने सबको इकट्ठा कर दिया तो एक सेट बन गया, ठीक है, ये सबसेट हो गया और ये क्या हो गया, सेट हो गया, यानी समुच्चय हो गया, ये क्या है, उप समुच्चय है। तो इन सारी चीजों को हम इकट्ठा करके क्या बना सकते हैं, एक स्कीमा तैयार कर सकते हैं। तो ये हुई बात पांचवें, छठे और सातवें जो स्टेप्स थे उसके बारे में। तो यहां पर ये दिया हुआ है। अब मैं आता हूं यहां पर चौथे स्तर पे, संज्ञानात्मक संरचना पे। तो दोस्तों ये जो संज्ञानात्मक संरचना है इसको समझने के लिए मुझको जो है एक अलग से लेक्चर जो है लेना पड़ेगा। तो फिलहाल आप जो है अभी इतने ही स्टेप्स तक जानिए कि पाँच छः सात यानी कि फोर्थ को छोड़ करके मानसिक क्रिया, स्कीम्स और स्कीमा तक। तो इस संज्ञानात्मक संरचना यानी कि जो पियाजे का संज्ञानात्मक विकास का जो सिद्धांत है उसके बारे में हम आप आपसे जो है अगले वीडियो में उसको लेकर के जो है रूबरू होंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। Thanks for watching this video.